नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं मल्टी कलर का एक बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जो बनाना जितना ही आसान है, बनने के बाद उतना ही खूबसूरत। इसे आप बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में या फिर लेडीज़ प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा है। ऐसे हम चार चार फंदे गिने तो लास्ट में एक फंदा बचना चाहिए। ये डिज़ाइन सामने की तरफ से पड़ता है, तो यदि आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बुनिए और इस लाइन में आप फंदे बढ़ा लीजिए। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से तो हम अपने सेकेंडरी कलर को अटैच कर लेंगे। मैंने सिलाई में 21 फंदे डाले हैं। इसी तरह आप चार से कटने वाले कोई भी फंदे जैसे चालीस, अड़तालीस, चौंसठ, अड़सठ, बावन, ऐसे कोई भी फंदे डाल लीजिएगा और एक फंदा एक्स्ट्रा कर लीजिएगा तो डिज़ाइन अच्छी तरह सेट हो जाएगा। तो मैंने अपना सेकेंडरी कलर अटैच कर लिया है और ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से तो हम पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, उन दूसरी ओर, और इन्हीं चार फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। उन दूसरी ओर हमने कर लिया। अब अगले फंदे को हमें स्लिप करना है, फिर उनको अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, फिर उनको दूसरी ओर करेंगे, एक फंदे को स्लिप करेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, उनको दूसरी ओर एक फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, उनको दूसरी ओर करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे।
अब उनको दूसरी ओर करेंगे, लास्ट फंदा बचा हुआ है जिसे हम स्लिप कर लेंगे। अब हम रॉन्ग साइड में आ जाते हैं और ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है। तो पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे और तीन फंदा इसे उल्टा बुन लेंगे। हमने इसे सामने की तरफ से भी उल्टा बुना है और हम रॉन्ग साइड से भी इसे उल्टा बुन लेंगे। तो इन्हीं चार फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। एक फंदे को स्लिप करना है और फिर इन बुने हुए तीन फंदों को उल्टा बुन लेना है। उनको अगले फंदे को स्लिप करेंगे। अब इन तीन फंदों को हमने उल्टा बुना था तो रॉन्ग साइड से भी हम इन तीन फंदों को उल्टा बुन लेंगे। उन अगला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट तीन फंदे उल्टा बुनेंगे। अगला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। लास्ट फंदा इसे हम स्लिप कर लेंगे। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ और ये हमारा तीसरा लाइन है। तो तीसरे लाइन में हम अपने पहले कलर के ऊन से दो फंदा उल्टा बुनेंगे, ऊन दूसरी ओर करेंगे, तीसरे फंदे को स्लिप कर लेंगे, ऊन अपनी ओर तीन फंदा अब हम उल्टा बुनेंगे, एक दो तीन, ऊन दूसरी ओर। तो इन दो फंदों को हम छोड़ देंगे और इन चार फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। दो फंदों को छोड़कर चार फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। तो तीन फंदा हमने उल्टा बुन लिया। अब चौथे फंदे को हम स्लिप करेंगे। देखिए चौथा फंदा इन बुने हुए तीन फंदों का बीच का फंदा है, इसे हम स्लिप करेंगे। अब ऊन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा हमें उल्टा बुनना है। देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे और इसके दोनों साइड वाले एक एक फंदे लेंगे और इन तीन फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। एक दो तीन, उन दूसरी ओर अगला फंदा हम स्लिप करेंगे। देखिए ये बुने हुए तीन फंदों का बीच का फंदा है। अब हम उन अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक दो तीन, उन दूसरी ओर अगला फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा।
दूसरी ओर अगला फंदा स्लिप करेंगे। अब लास्ट में देखिए दो फंदे बचे हैं तो इन दोनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह हमने तीसरी लाइन कंप्लीट कर ली। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये डिज़ाइन का चौथा लाइन है। तो चौथे लाइन में हम बुने हुए फंदों को उल्टा बुनेंगे और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे। बुने हुए फंदे को उल्टा और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे। तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन दोहरा लेंगे। ये हमारा चौथा लाइन कंप्लीट हो रहा है। तो हमने अपना चौथा लाइन कंप्लीट कर लिया। अब हम फिर सामने की तरफ आ जाते हैं और हम इस लाइन में अपने दूसरे कलर के, सॉरी, अपने पहले कलर के ऊन से ही बुनाई करेंगे। तो अब देखिए अभी तक हमने चार लाइन उल्टा उल्टा बुना है, सामने से भी उल्टा और पीछे से भी उल्टा। और इस लाइन में हम इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे। पहले फंदे को बुन लीजिए या स्लिप कर लीजिए, अगला फंदा सीधा। अब ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसे हम वापस स्लिप करेंगे और ये बुने हुए तीन फंदे इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। अब स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदे सीधा। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदे सीधा। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे। इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टा बुनेंगे। तो छः लाइन में हमने पांच लाइन उल्टा बुना है, बस पांचवा लाइन जो है उसी को हमने सीधा बुना है। तो छः लाइन, लाइन में पांच लाइन हमारा उल्टा ही बुना गया है। तो छठी लाइन में सभी फंदे उल्टे। तो पहला और दूसरा लाइन हमने अपने दूसरे कलर के ऊन से बुना था और फिर चार लाइन यानी तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा हमने अपने पहले कलर के ऊन से बुना था। चूँकि हम Multicolour का डिज़ाइन बना रहे हैं इसलिए अब यहाँ पे हम अपना तीसरा कलर अटैच कर लेंगे।
तो हमने अपना तीसरा कलर अटैच कर लिया। अब तीसरे कलर के ऊन से दो फंदा उल्टा बुनेंगे, पहला और दूसरा। इन दो फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। उन दूसरी ओर अब देखिए ये फंदा, ये डिज़ाइन वाला फंदा है जिसे हमने स्लिप किया था, अब इसे वापस स्लिप कर लेंगे। उन अपनी ओर फिर तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन। उन दूसरी ओर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप करेंगे। उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन। उन दूसरी ओर अब देखिए तीसरी लाइन में जिस फंदे को हमने स्लिप किया था, ये जो लूप जैसा दिखाई दे रहा है, इसे ही हमें स्लिप करना है। तो इसे स्लिप कर लिया। अब उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। उन दूसरी ओर अब देखिए ये डिज़ाइन वाला फंदा, इसे हमें स्लिप करना है। उनको अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। उन दूसरी ओर अगला फंदा स्लिप करना है। उन अपनी ओर लास्ट में दो फंदे हैं, उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदे उल्टे बुने जाएंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। बुना हुआ फंदा उल्टा और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारे डिज़ाइन का आठवां लाइन कंप्लीट होने जा रहा है। अब हमारे डिज़ाइन का ये नाइन्थ रो है और सामने से तो अपने प्राइमरी कलर के ऊन से हम पहले फंदे को स्लिप करेंगे और उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे। एक, अब देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा, ये दूसरा फंदा रहेगा और इसके दोनों साइड वाले फंदे, ये तीन फंदे हम बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे और ये देखिए बीच वाला फंदा है, इसे हमें स्लिप करना है। उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, एक ये स्लिप किया हुआ फंदा दूसरा और इसके साइड वाला फंदा तीसरा। उन दूसरी ओर देखिए बुने हुए तीन फंदों में से बीच के फंदे को हम स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर फिर अगले तीन फंदे उल्टे, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा हमें स्लिप करना है, उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा।
दूसरी ओर लास्ट फंदा इसे हम स्लिप कर लेंगे। अब रॉन्ग साइड में स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे और बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे। अब हम फिर सामने की तरफ हैं और ये डिज़ाइन का ग्यारहवां लाइन है। तो ग्यारहवें लाइन में हम अपने पहले कलर के ऊन से स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे, बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदे को सीधा बुनेंगे। यानी हम नौवां लाइन ही रिपीट कर ले रहे हैं, लेकिन नवें लाइन में हमने इन फंदों को उल्टा बुना था और ग्यारहवें लाइन में हम इन्हें सीधा बुनेंगे। तो स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लिया और बुने हुए तीन फंदे सीधे। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लिया, बुने हुए तीन फंदे सीधे। लास्ट फंदा इसे हमें स्लिप करना है। और रॉन्ग साइड से अब सभी फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो बारह लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है, जिसमें हमने दस लाइन उल्टा उल्टा ही बुना है, सामने से भी उल्टा और पीछे से भी उल्टा। पांचवा लाइन और ग्यारहवां लाइन बस हमें सीधा बुनना है। तो बारह लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है। डिज़ाइन बहुत ही आसान है और बेहद खूबसूरत। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं बारह लाइनों को हमें ऊपर ऊपर दोहराना है और ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। देखिए कितना खूबसूरत है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। बारह लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है।
और देखिए कितना खूबसूरत है। बनाना बहुत ही आसान और बेहद खूबसूरत। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching.